हेलो प्रेंड्स, मैं मन्दोश कुमार, अभी हम लोग केस के बारे में देख रहे थे, इसके पहले आपने इसके पहले वाले वीडियो में आपने देखा होगा, या नहीं देखे होगे तो जरूर देख लिजेगा, हमने Uses of Objective Case को cover किया था, उसके पहले हमने users of subjective case को देखा था और इसके पहले ही हम workative case के बारे में जानें कि workative case होते क्या हैं जिसे सम्मोधन कारक रते हैं हिंदी में तो आज का आपका जो case है यही आपके exam के लिए important है सबसे ज़्यादा अगर case से आता है exam में तो आपका पजेशिप case से पुछा जाता है कौँसा case पजेशिप case इसी पजेशिप को एक और नाम से जानते हम zenitive case ठीक है पजेशन बताने वाले पजेशिप case होते हैं जिसको हिंदी में आपने अधिकरन कारक कहा था है यह अधिकार को दिखाता है कैसे अधिकार दिखाता है तो चलिए start करते हैं ध्यान देना है देखो मेरा fourth number पे होगा भाई आपने कहा कि सबसे पहला सीज हमने लिखना चाहा पजेशिप थ्यान दिजेगा पजेशिप case ठीक है भाई इसी पजेशिप को इसी पजेशिप को एक और नाम दिया जाता है हम बोलते हैं जेनीटीव क्या बूल गया जेनीटीव केश चलिए अब यहां पर ये चीज को हमें समझना होगा कि ये possessive case क्या होते हैं CT क्या होते हैं तो सब को ये पता होगा possessive possession possession का मदर्व समझते हैं कोई सुने होगे या मूवी में देखे होगे कोई कहता है कि आप बहुत न उसको लेकर न पर जैसे मानलो की होता क्या है बात को समझिएगा अगर मानलो की यहां पर कोई एक चलो एक राम है मानलो की राहूल है चलो हमने एक नाम ले लिया बाबू और एक और यहां पर हमने बना दिया चलो एक बोल दिया कि रोहित है ठीक है एक राहूल है एक रोहित है और मान लोग की इधर एक कोई लड़की है लोग हम इसका नाम रख देते हैं स्रेया क्या नाम लख दिये बाबो स्रेया बताओ अब होता क्या है कि मान लिजे कि राहूल और रोहित न दोनों बेस्ट फ्रेंड है होता है हम लोग भी दोस्त होते है तो क्या होता है कि राहुल कुछ इस स्रेया को बोल देता है जैसे होता है ना कि हम लोग जब कोचिंग अश्कूल में जाते थे या जाते हैं तो आदत होता है एक कॉमेंट करने का नहीं तो वैसे ही ये दोनों दोस्त है एक क्या किया कि राहुल ने स्रेया पे कुछ कॉमेंट कर दिया कि है ना जो भी बोला हो अच्छी लग रही है कुछ भी है ना अब बाबु होता क्या है कि जैसे ही राहुल ने श्रेया को है ना कुछ बोला कि रोहित ले लिया राहुल पे एक्षन कि क्यों तुम ऐसे बोला उसको है ना अब बाबु बात ऐसा था कि दोस्त राहुल रोहित है स्रेया तो 20 में कुछ है ही नहीं लेकिन वाबु जैसे ही राहुल पे एक्षन लेता है रोहित तो रोहित को राहुल बोलता है कि तू कुछ ज्यादा स्रेया को लेकर पजेशिब हो रहा है वहाँ समझे में आ रहा है पजे मलब बेटा इसके मन में कुछ और चल रहा दिखाया अपनापन अधिकार दिखा जाता है उसे हम बोलते हैं पजेशिब शुछ से बना है आपका पजेशन क्या बना है पजेशन तो चलिए इस बात को थोड़ा समझ लीजे कि पजेशिब क्या होता है तो इसमें हमने कहना चाहा कि यह बताएगा ownership क्या दिखाता खारी ownership जिसे हम हिंदी में माल लिखाना करते हैं या तो ownership करो आप या इसी को एक और नाम दे सकते हो belongingness क्या बोलते हैं belongingness को दिखाता है जब कियोई भी चीज आपसे जैसे मालू के मेरा है तो हमसे बिलोंग कर रहा है तो मेरा इस पे क्या हुआ अधिकार हुआ यहां पर क्या citizenship, malikana, belongingness इसका भी मलब वह इह होता है अब इसमें क्या होता है कि हमेशा धिया दिजीगा कि एक चीज इसका हिंदी विरता है बाबू का के की क्या देता है जैसे मैंने बूला राम की कलम मोहन की गाड़ी तो यहां पर क्या हो रहा है यह ownership दिखा रहे हैं बात यहां तक क्लिय कर दिखाने काम करते हैं वह हमेसा living दिखाएगा कौन दिखाएगा पजैशन हमेसा living दिखाते हैं मारो शपोज के पेन हमारा है ठीक है भाइया आपने अगर यह लिया तो हम आप पेन से लेलो है ना अलग कर दो तो क्या कभी पेन बोला कि मेरा कैप है दो क्यों ने बोला क्योंकि ये पजेशन नहीं दिखा था समझे में आ रहा है बात तो चलो ये बताने का काम कौन करेगा पजेशन दिखाने का तो सबसे पहला पॉइंट लिखना है द्यान दिजेगा जी कि पजेशन जो दिखाने का काम करते हैं न वो करते हैं आपका लिविंग कौन पजेशन दिखाएगा भाई लिविंग एक बात यहां समझेगा लिविंग कोई भी होगा तो तो नाउन ही होगा लिविंग कौन होगा नाउन होगा होगा की नहीं होगा चलो अब हमें दिखाना है पजेशन तो जिस पे दिखाना है ओ बाबो यहाँ पे रहेगा यह हो गया आपका पजेशन living noun कैसा है living है यह दिखाएगा पजेशन तो जब पजेशन दिखाने का काम करता है तो एक बोल दो ना हमने क्या लिखा बाबू हमने क्या लिखा सही बोले आपने अपस्ट्रफे की पुस्ट्रफे थोड़ा रुख जाना है पुस्ट्रफी एस पुस्ट्रफी एस ना जिना कभी भी हम इसको पुस्ट्रफी नहीं हम बोलते हैं अपस्ट्रफे क्या बोलते हैं थोड़ा इसको ध्यान से पढ़ना है अपस्टरफे अपस्टरफे ए-R है अपस्टरफे और जैसे ही A लगाते हो तो इसको पढ़ देते हो अपस्टरफी A clear है, तो A अपस्टरफी A से हैं, तो यहाँ पे हमने पजेशन दिखाने के लिए उस किया क्यों ऐसा करते हैं और थोड़ा अधी मिलाते हैं थोड़ा देखिएगा एक्जामपल से समझियेगा अगर मालो कि हमने बोल दिया कि दैखन you देजिए, गा रहुल कार, यहाँप एक बात को समझ में आया होगा, कि ये कार अपने आप में सर क्या है, नाउन है, हां की नाजी, कार क्या है बाबो, नाउन है, इससे आधा आपका केस का सोलोशन निकलने वाला है, थोगा सा बात को समझ लेना है एक बार तो कार आपका noun है और राहुल भी आपको पता होना चाहिए क्या है जि? noun है बात समझ में आया क्या तो एक बात सीखना है कि कभी भी noun के पहले noun नहीं आते अगर आप पहली बार देखे हो तो पीछे वाले वीडियो जरूर देखिएगा उसमें चीज हम mention कर दिये हैं कि कभी भी noun के पहले noun नहीं आता यह चीज हम आपको यहां पर थोड़ा दिखाना चाहेंगे कि noun के पहले English में या तो बहुआ article आता है कौन आता है जी article या तो आते हैं adjective कौन आते हैं adjective या तो आते हैं preposition कौन आते हैं भाई चलो इतना बात हैं हमने आपको ऐसे ही यह सब चीजे जो है किताब में नहीं मिलेगा मेरा भाई तो यह सब थोड़ा सा note down करने का कोजिस मेरे concept को समझ येगा तो हमने कहा कि noun के पहले या तो article आएगा या तो adjective आएगा या तो preposition आएगा अब यी बात कहानी अगर समझ में आया तो कार जब noun है तो राहूल भी तो noun हुआ तो कभी noun के पहले noun तो आता नहीं है तो एक काम हमें दिया गया grammar ने हमें सिखाया कि एक का बात एक चीज जुड़ना होगा क्इया पस्ट्रफी क्या जुड़ना है अपस्ट्रफी जोड़ना है जैसे ही आपने लगाया पस्ट्रफी अब ये नावन नहीं एक काम करेगा adjective का किसका काम करेगा adjective का ओब दिखा रहा है आपका position है ना rahul star मतलब किसकी car? rahul kी car बास समझे मैं आ रहा है जैसे आपने एक बात और कभी शीखा होगा कि यह काम करें क्या शर आपने कभी सुना होगा कि my pain क्या सुना my pain अगर हम आपसे simple जानना चाहें कि pain क्या है तो क्या बोलोगे अरे बोलो ना नाउन है तो नाउन के पहले जो माई आया हुआ है मेरे भाई यह चीज हमने कभी पढ़ा है कि इसको कहते हैं possessive adjective क्या कहते हैं चला possessive adjective किसकी कलम मेरी कलम किसकी मेरी अब आउ यहां पे समझ हो इपेन के पहले जो माई आया है adjective हुआ कि नहीं हुआ possession दिखाया कि नहीं आपका गारी तुम्हारा book ए तुम्हारा your book ए क्या है possession दिखा रहा है क्लियर हुआ तो यहां पे क्या हुआ कि राहुल कार मतलब किसकी कार राहुल की possession दिखाया नजी इसी को हम बोलते हैं possessive adjective मतलब हमने कहा कि अब इसको न एडजेक्टी बना दिया क्लियर है बात समझ में आ रहा है क्या अगर मान लिजे कि एक और हम आपसे लिखना चाहें कि मोहन क्या कहा चला मोहन बुक चलो अब बताओ थोड़ा सा कि मोहन बुक शही होगा कहो कि बिल्कुल नहीं होगा अब तो हमें concept किलियर हो गया है अरे हुआ कि नहीं तो चलो न बताओ कि बुक जब नाउन है नाउन के पहले मुहन नाउन है भाईया गलत है क्या कर देना है ऐसे ही कहो सर मुहन्स होगा आया कि नहीं आया समझ में बिल्कुल आया होगा तो यहां पे मुहन के नाउन रहा नहीं अब तो बोल दो पस एसी वेजेक्टिव हो गए याजी किलियर किसकी बुक मुहन की बुक किलियर है ना किसी बात को ऐसे भी लिखा हुआ मिल सकता है कि दबूक अफ मुहन हम अफ लगा कर भी भाई इस बात को दिखाना चाहते हैं किसकी किताब दबूक अफ मुहन मुहन की किताब यह भी लिखना सही है कोई गलत नहीं काड़ सकता है बास समय में आ रहा है चलो अब आपके साथ दूसरा चीज जो तयार होता है वो तयार होता है इसके उल्टा बाईया एक हुआ लिविंग तो दूसरा क्या होगा नौन लिविंग क्या बोलते हैं नौन लिविंग तो ध्यान दिजिएगा अगर लिविंग पजेशन दिखाया है तो बोल दो न नौन लिविंग अरे क्या बात है नहीं दिखायेगा मा लो की राम और श्याम दो दोस्त है और एक साथ में राहुल भी है तो तीनों अगर घर आते हैं राहुल के तो राहुल के पापा बोलते हैं कि मेरे घर में राम और श्याम जो भी है हमने अगर पापा बोल दिया कि मेरे घर में श्याम नहीं आएगा मतलब राम तो आ सकता है बास मैं आ रहा है तो हर एक चीज के मीनिंग है ना अपोजिट मीनिंग त्यार हो जाता है अगर लिविंग पजेशन दिखा सकते हैं तो नौ लिविंग पजेशन अरे बोलो नहीं दिखाएगा बात हो इसमात चलो अब इस कहानी को भईया क्या करना ह है कि हमने कहा कि अगर कहीं पर लिखा हुआ मिल जाए कि नाउन क्या लिखा मिलेगा नाउन पलस दिखा पजेशन पजेशन किस पर दिखा जाता है बाबो कहो ना अरे नाउन पर ही तो दिखाए जाता है यहां पर हमने क्या लगा दिया भाई अपस्ट्रफियेस अभी बता कहानी को शही करने के लिए क्या करना है कि सबसे पहले पकड़ना है इस पजेशन को और यहां पे आप चिपका देंगे पजेशन के लिए चालो एक कहानी ठीक है जी पजेशन के बाद अब आपको क्या करना है कि यह जो अपस्ट्रफी एस आपने लिखे हो इसके बदले आपक नाउन को लिख दिए ये वाला अब शही है अब इसको आप बोलो कि ये हो गया सही आपका मलब पहले पजेशन लिखना होगा फिर ओप लगाएंगे अपस्ट्राफी के बदले और फिर क्या लिख देंगे हम नाउन लिख देंगे किलियर हुआ कि नहीं हुआ चलिए बहुत अच्छा ये अपस्ट्राफी एस है चलो जी आईए अब कैसे आपके एक्जाम में पूछेगा बहुत पूछा जाता है तो ध्यान दिजिएगा अगर हमने आपसे कहा कि फैंस क्या कह दिया जी फैंस ब्लेड फैंस ब्लेड फैंस देखे ना उसका जो हम लोग जाना बोलते हैं ओ फैंस का ब्लेड है ठीक है ना तो बताए इस फैंस अपने आप में लीविंग की नौन लीविंग होता है कि नौन लीविंग होता है बहुत अच्छे आपने कासा नौन लीविंग होता है तो यह वाला कहानी क्या हुआ जी गलत क्यों क्योंकि नौन पखड़ेए इस ब्लेड को तो हम लिख दिए ब्लेड ध्यान दिजेगा ब्लेड क्या लिखे ब्लेड इस अपस्टोफि के बदले हमने अभी सिखाया क्या लगा दोजी और यहां पर क्या जोर देना है जैसे लिखावाय फैन वो रहेगा तो बन गया ब्लेड ओफैन एक कामे करना है आगे यह बताएंगा हमा आटिकल में कि यह हुआ बाबु नाउन और यह हुआ आपका प्रिपजिशन और इसे कहते हैं नाउन तो जब नाउन पलस प्रिपजिशन पलस नाउन का केस कहीं पे आए कहीं पे पूरे इंग्लिश में तो पहले वाले नाउन के साथ एक क्या लगा दिया जाता है मेरा भाई द लगा दिया जाता है definite बनाने के लिए clear है तो इसे अभी हमें कोई मतलब नहीं है आपने सीखा कि position जिस पे दिखा जा रहा है वो हमने लिखा उसके बाद आपको preposition लिखा है उसके बाद फिर से जो दिखा रहा था वो लिखना है एक और अगर मान लीजिए कि हमने आपसे कह दिया कि tables क्या कहा बाबू tables leg किसकी leg table की leg यह बताओ सही की गलाद कहो सर यह तो non living है कभी position कैसे दिखा सकता है तो इस कहानी को सही करने के लिए सबसे पहले आपको पकड़ना होगा इस leg को leg के बाद यह जो अपस्टफी दिख रहा है ना मेरे भाई इसके लिए क्या लगा दिये अरे क्या बात है off बचा हुआ क्या है जी जो भी चीज बचा हुआ है as it is हम लिख देंगे तो बनेगा leg of table और हमने आपको क्या सिखाया कि जब noun plus pre position पुलस नाउन का केस हो तो पहले वाले के साथ दा लगा दिया जाता है clear तो यह बन जाएगा the leg of table समझ में आया बाते हैं तो यह basic knowledge है आपका case का आज से case हो स्टार्ट हुआ है इसके जितने भी सारे वीडियोज आएंगे वो सारा में हम पूरे case को detail में जानेंगे clear है ना तो यह basic वात था I hope कि आपको बहुत अच्छे सा समझ में आया होगा कैसा वीडियो लगा आपको concept कैसा लगा जरूर comment करके बताना है और बार-बार बोलते हैं कि अगर मेरे channel पे नए हो जरूर इसको subscribe कर लेना है क्योंकि जो भी चीज़ हम यहाँ पे start करेंगे उसको complete पढ़ाएंगे clear है है ना तो आप जरूर अपना support देना है आप comment like करके हमें support कर सकते हैं ठीक है बस और तो कुछ चाहिए नहीं बस पूरा वीडियो को देखना है